हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम लोग Government College of Engineering And Ceramic Technology Kolkata का फुल Cut Off list देखेंगे फॉर WBJEE 2021 counselling. अगर आपका जीएमआर इनमें से होता है तो आपको मिल जाएगा Government College of Engineering And Ceramic Technology में चांस एडमिशन के लिए, ठीक है। एंड बाकी Government College का Cut Off list नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप लोग देख लेना, ओके। तो ये जो रैंक आप लोग देख पाओगे ये सभी जीएमआर है, ओके, यानी ये वाला रैंक आप लोग देख सकते हो जीएमआर इंजीनियरिंग में जो रैंक है 14,229, ये वाला रैंक, इस रैंक के ऊपर ही काउंसलिंग होता है। एससी, एसटी, टीएफडब्ल्यू जो भी रैंक है, कास्ट रैंक, टीएफडब्ल्यू रैंक, इसके ऊपर काउंसलिंग नहीं होता, तो इसको प्रायोरिटी मत दो, ओनली प्रायोरिटी देना चाहिए जीएमआर को, ठीक है। अगर आपके पास एससी एसटी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो पॉजिटिव पॉइंट है, ओके। वो कैसे वर्क करता है, टीएफडब्ल्यू कैसे वर्क करता है, अगर आप जानना चाहते हो नीचे कमेंट से कमेंट करना, उसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये जितना भी रैंक आप लोग देख पा रहे हो ये सभी जीएमआर है, यानी एससी के नीचे, एसटी के नीचे, ओबीसी बी के नीचे, ओबीसी ए के नीचे जितना भी रैंक आप लोग देख पा रहे हो ये सभी जीएमआर है, ठीक है। सो आप अगर इस कॉलेज में सेरामिक इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी पढ़ना चाहते हो तो आप अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको विद इन 7000 के अंदर रैंक रखना है। ओबीसी ए के लिए 18,000 तक आपका रैंक रखना है, ओबीसी बी के लिए जीएमआर 7000 के अंदर रखना है, एससी के लिए आपका जीएमआर अराउंड 16,000 के अंदर रखना है, एसटी के लिए अराउंड 55 तक आपका रखना है जीएमआर, ठीक है। एंड टीएफडब्ल्यू के लिए अराउंड 5000, ओके। एंड सीएससी के लिए आप लोग देख सकते हो सीएससी में बहुत डिमांड है, ठीक है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका जीएमआर होना चाहिए ओनली 3400, यानी 3500 रैंक के अंदर आपका जीएमआर होता है तो आपको सीएससी मिल जाएगा। ओबीसी ए के लिए 11000 अराउंड, ओबीसी बी के लिए 4000, एससी के लिए अराउंड 10000, एसटी के लिए अराउंड 35000, ठीक है। और टीएफडब्ल्यू के लिए 3000 अराउंड जाता है, यानी 4000 आप लोग पकड़ सकते हो, ठीक है। एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जनरल कैटेगरी के लिए अराउंड 5000 तक आपका रैंक होना ही चाहिए। ओबीसी ए के लिए अराउंड 15000, ओबीसी बी के लिए अराउंड 5000, एससी के लिए अराउंड 13000, एसटी के लिए अराउंड 44000, ठीक है। एंड नीचे कुछ भी नहीं है, तो यही था। अगर आपका रैंक इनमें से होता है, ओके, अराउंड, अ, पकड़ लो 10,000 के अंदर होता है तो आपको कोई भी एक Government College मिल ही जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो आएगा इसके ऊपर, Government College of Engineering And Leather Technology के ऊपर, ओके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।